हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। ठीक है, आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक लाए हैं। क्या है वो नया टॉपिक? चित्र वर्णन। चित्र वर्णन आप जानते हैं चित्र वर्णन क्या होता है? चलिए पहले हम यही जान लेते हैं कि चित्र वर्णन क्या होता है। बच्चों, हम बहुत से चित्र देखते हैं, देखते हैं ना, जैसे स्कूल का चित्र है, जैसे कोई हॉस्पिटल का चित्र है, जैसे कोई बगीचे का चित्र है, किसी पार्क का चित्र है। तो इस तरह के किसी भी चित्र को देख करके हमारे मन में जो भी भाव या विचार आते हैं उसी को हम अगर उसी रूप में लिख लेते हैं तो वो चित्र वर्णन कहलाता है। यानी कि किसी भी चित्र को देख करके हमारे मन में जो भी भाव आते हैं या विचार आते हैं उसको यदि हम लिख लेते हैं, एक क्रमबद्ध रूप में लिख लेते हैं, तो उसको हम कहते हैं चित्र वर्णन। ठीक है, अब हम चर्चा करेंगे कि चित्र वर्णन करते समय हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, चित्र को अच्छे से देखना है। सबसे पहले चित्र को ध्यान से देखना चाहिए। उसके बाद चित्र में जितनी भी चीज़ें दिखाई दें उनका आपस में संबंध देखना चाहिए। जैसे चित्र में हमें लोग दिखाई देते हैं, बच्चे दिखाई देते हैं, या कुछ वस्तुएं दिखाई दे रही हैं, या कोई बिल्डिंग दिखाई दे रही है, तो उस तरह से जो भी व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं तो उसका, उन बच्चों का या उन चीज़ों का जो पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं उनका संबंध क्या है आपस में, इसके बारे में हमें विचार करना चाहिए। चित्र में जो भी दिखाई दे रहा है उन सब के बारे में हमें लिखना है। जैसे जो वस्तुएं दिखाई दे रही हैं, जो व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं, तो उन सभी के बारे में वस्तुओं का और व्यक्ति का संबंध बनाते हुए हमें लिखना चाहिए। चित्र वर्णन करते समय सभी वाक्य चित्र से संबंधित होने चाहिए और सभी वाक्य वर्तमान काल में होने चाहिए, यानी इसी समय के, जिस समय हम चित्र देख रहे हैं तो हम उसको वर्तमान काल में लिखेंगे। काल तो आप जानते ही हैं ना, जैसे भूतकाल यानी बीते हुए समय की बात नहीं करेंगे हम, और ना ही भविष्य में आने वाले बात की बात करेंगे। हम करेंगे इस समय जो हो रहा है कि इस समय इस चित्र में ये है।
पहले वाक्य में हमें ये बताना है कि चित्र किसका है और उसके बाद अगले वाक्य में हमें यह बताना चाहिए कि चित्र में हो क्या क्या रहा है। ठीक है, तो बच्चों ये बातें थी कुछ जो चित्र वर्णन करते समय हमें ध्यान में रखनी है। अभी आपको एक चित्र दिखाते हैं, चलते हैं। ये हम देखो, हम एक चित्र देख रहे हैं। अब इस चित्र को हम देखेंगे और समझेंगे कि जो हमने अभी बातें डिस्कस की हैं कि क्या बातें हम ध्यान में रखेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि चित्र किसका है। किसका है ये चित्र? ये चित्र है एक बगीचे का, है ना। उसके बाद हम ये देखेंगे कि इसमें चित्र में है क्या क्या। अब क्या है इस चित्र में, देखो इस चित्र में एक हमें पीछे से स्कूल दिखाई दे रहा है, इसमें हमें दो पेड़ दिखाई दे रहे हैं पहले, फिर उसके बाद में हमें बच्चे भी दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर दो लड़कियां हैं और चार लड़के हैं और दो बच्चे गेंद खेल रहे हैं, एक लड़की झूला झूल रही है, एक बच्चा यहाँ पर किताब पढ़ रहा है, एक लड़की यहाँ पर ड्राइंग बना रही है, चित्र बना रही है और एक लड़का पेड़ की शाखा में बैठा हुआ है और दूरबीन से कुछ देख रहा है। तो इस तरह से हम बच्चों ये देखने का प्रयास करेंगे कि चित्र में है क्या क्या। तो उस तरह से जब हम ये देख लेते हैं कि इस चित्र में क्या है तो हम कुछ शब्दों की सूची बना लेते हैं। जैसे ये चित्र कहाँ का है? बगीचा। इसमें कौन-कौन है? बच्चे हैं, दो लड़कियां और चार लड़के। अब इसमें दो पेड़ भी हैं, झूला है, किताब है, दूरबीन है इसमें, गेंद भी है, ड्राइंग बोर्ड है और स्कूल या विद्यालय पीछे से जो दिखाई दे रहा है। इसके बाद क्या करेंगे बच्चों, हम जो ये बच्चे दिखाई दे रहे हैं हम इनके नाम रख लेंगे, है ना, अपनी पसंद के नाम। जैसे मैंने यहाँ पर हमारे स्कूल में जो बच्चों के नाम हैं मैंने वही नाम यहाँ पर रख लिए हैं। ऐसे ही आप भी अपने स्कूल के या अपने आसपास के कोई भी बच्चे हैं जो लग रहे हैं कि हम इसका नाम ये रख सकते हैं, तो आप अपनी पसंद से बच्चों के नाम रख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर रीना, लड़कियों का नाम रखा है रीना और मानसी, और लड़कों का नाम रखा है गौरव, फरमान, तरुण, सलीम। ठीक है, तो आप भी इसी तरह से नाम रख सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है बच्चों, उसके बाद हम करेंगे कि अब हम फिर से चित्र देखेंगे, फिर से चित्र देखेंगे एक बार और उसके बाद हम वाक्य बनाने शुरू करेंगे। ठीक है, तो आओ चलो वाक्य बनाते हैं। कौन क्या कर रहा है या चित्र में क्या हो रहा है।
सबसे पहले हम बताएंगे कि चित्र किसका है। यह चित्र एक बगीचे का है और बगीचा स्कूल के पीछे है। बगीचे में दो पेड़ भी हैं। ये दिखाई दे रहे हैं ना हमारे बगीचे में दो पेड़। एक पेड़ पर झूला डला हुआ है जिसमें रीना झूल रही है। उसी पेड़ के नीचे सलीम बैठा है, वह पुस्तक पढ़ रहा है, उसने चश्मा भी पहन रखा है। यहाँ पर देखेंगे इस पिक्चर में एक पेड़ में झूला डला हुआ है जिसमें ये रीना झूल रही है और उसी पेड़ के नीचे सलीम बैठा हुआ पुस्तक पढ़ रहा है, उसने चश्मा भी पहना हुआ है। गौरव और फरमान गेंद से खेल रहे हैं। अब यहाँ पर देखो चित्र में गौरव और फरमान ये गेंद से दोनों बच्चे खेल रहे हैं। दूसरे पेड़ की शाखा पर तरुण बैठा है और वह दूरबीन से कुछ देख रहा है। यहाँ पर देखो बच्चों, बैठा है ना ये, इसका नाम हमने गौरव रख दिया है और ये दूरबीन से देख रहा है। दूसरे पेड़ के नीचे मानसी बैठी है और वह चित्र बना रही है। अब यहाँ पर इसी पेड़ के नीचे मानसी भी बैठी हुई है और ये चित्र बना रही है। सभी बच्चे बहुत खुश हैं। पिक्चर में देखते हैं हम, सारे बच्चे हमें खुश दिखाई दे रहे हैं। तो बच्चों कैसा लगा चित्र वर्णन करके? चित्र वर्णन अब समझ में आ गया ना? आशा है कि आप लोग भी जो है इसी तरह से जब कोई भी चित्र दिखाया जाएगा तो उसको आप उसका वर्णन करेंगे, ठीक है? तो चित्र वर्णन करते समय हमें क्या ध्यान में रखना है? सबसे पहले हमें ये देखना है कि चित्र किसका है, फिर हमें ये देखना है कि चित्र में है क्या-क्या, उनके हमें नाम लिख लेने हैं। चित्र में हमें जो भी वस्तुएं या व्यक्ति दिखाई देते हैं उनके हमें नाम लिख लेने हैं या शब्दों की सूची बना लेनी है और फिर उस शब्द सूची से हम वाक्य बनाएंगे, ठीक है? तो इसी तरह से हम चित्र वर्णन करते हैं। अब है गृह कार्य। गृह कार्य में आपको क्या करना है? दिए गए चित्र को अपनी कॉपी में बनाने का प्रयास करें। यानी जो चित्र हमने भी दिखाया है आपको, इसको आपको अपनी कॉपी में बनाना है। और जो चित्र वर्णन में हमने वाक्य बनाए हैं, जो अभी ये वाक्य बनाए हैं, इनको भी आपको अपनी कॉपी में लिखना है, ठीक है बच्चों? ओके, बाय। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.